यह है रांची का मशहूर दशम फॉल। दशम फॉल इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि 10 दिशाओं से यहाँ पानी गिरती है, जो झरने के रूप में आप देख रहे हैं नीचे, वो नीचे तक आती है। बेहद खूबसूरत वाटरफॉल तो है ही, लेकिन इस वाटरफॉल के साथ ही कुछ किंवदंतियाँ भी हैं, रहस्य भी हैं, और उन रहस्यों को आज तक कोई जान नहीं पाया है। हालांकि इसे जानने की कोशिश कई सारे लोगों ने की है। दरअसल यहाँ हर साल बड़ी संख्या में पर्यटक डूबकर अपनी जान भी गंवा देते हैं। करीब करीब 10 लोग हर साल यहाँ पर डूब कर मरते हैं, और वो मौत इसलिए होती है क्योंकि यहाँ कुछ गहरे भंवर में फंस जाते हैं, जिसके बाद वो बाहर नहीं आ सकते। लेकिन इसके साथ जो रहस्य जुड़ा है, जो अंधविश्वास आप कह लीजिए एक बार कही जाती है, वो एक कहानी से जुड़ी हुई है। कहानी है छैला संधू की। छैला संधू एक ऐसा पात्र है जो सैकड़ों वर्ष पहले कभी हुआ करता था और वो एक किताब में भी दर्ज है। छैला संधू एक गांव में रहता था, जो मेरे दाईं ओर देख रहे हैं वो एक पहाड़ी है, पहाड़ी के तरफ वो रहता था। और वो युवक इस बाईं ओर एक गांव में एक लड़की थी बिंदी, उससे बहुत ही मोहब्बत करता था, प्यार करता था, और हर रोज़ वो उससे मिलने के लिए इस फॉल के बीच से एक लता के सहारे दूसरे गांव की ओर जाता था। हर दिन रात भर दोनों मिलते थे और फिर सुबह वो चोरी छुपे उसी लता के सहारे अपने गांव वापस चला जाता था। लोगों को ये बात नागवार गुजरी और उस लता को लोगों ने काटने की कोशिश की। लता कटी नहीं, आधी अधूरी कटी रह गई। लेकिन दूसरे दिन जब छैला संधू अपनी प्रेमिका बिंदी से मिलने के लिए उसके गांव जा रहा था तो वो लता टूट गई, और टूटने के बाद कहा जाता है कि इसी फॉल में नीचे छैला संधू गिर गया और उसकी मौत हो गई। तभी से यह कहा जाता है कि यहाँ आने वाले पर्यटकों को छैला संधू की आत्मा अपने ओर खींच लेती है और लोग यहाँ पर डूबकर मर जाते हैं। ये कहानी कितनी सच है और कितनी झूठ, कितना अंधविश्वास है और कितना डूबने में यहाँ साइंस निहित है, इस बारे में लोग अब भी खोज कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। लेकिन इन सब के बीच मौत का जो आंकड़ा है उसने इस बेहद खूबसूरत वाटरफॉल को डरावना तो बना ही दिया है। कैमरा पर्सन पिंटू दुबे के साथ नदीम अख्तर, inextlive, Ranchi.